नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 22 फरवरी 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हमारे पास में जो इश्यूज हैं उनमें सबसे पहला इशू रहेगा इंडिया और चाइना का जो स्टैंड है वो क्या है यूक्रेन और रशिया वॉर को लेकर के, वो जानेंगे। दूसरा हम देखेंगे कि अभी एक इंसिडेंट देखने को मिल रहा है जिसमें राजस्थान की राजस्थान की बॉर्डर क्रॉस करके हरियाणा में एक इंसिडेंट ये देखने को मिलता है कि दो आदमियों को का मर्डर कर दिया जाता है, ठीक है। और उसमें ये एलिगेशन लगाए जा रहे हैं कि वो जो दोनों आदमी जिनका मर्डर हुआ है उन दोनों ने दोनों वो दोनों क्या थे, काउ स्मगलिंग कर रहे थे, ठीक है। तो जो काउ विजिलेंट्स हैं कहाँ, हरियाणा के, उन्होंने उन पर अटैक कर दिया। अब सवाल ये है कि वो एक तरीके का एक कॉन्स्पिरेसी थी या क्या इसके पीछे का सिनेरियो था। तो इसमें राजस्थान पुलिस और हरियाणा पुलिस आमने सामने खड़ी है, ठीक है जी। तो कुल मिलाकर के इस इंसिडेंट को एक बार हम डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। एक हम समझेंगे Parliamentary Privileges से रिलेटेड आर्टिकल को और एक हम समझेंगे लोकसभा में डेप्यूटी स्पीकर के इलेक्शन को लेकर के। तो ऐसे चार आर्टिकल्स हैं, देखते हैं इनको डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है Modi-Xi Solution. आर्टिकल को लिख रहा है सी राजा मोहन जी ने। देखो एक साल कंप्लीट हो गया, ठीक है, एक साल कंप्लीट होने वाला है एक दो दिन में ही, ठीक है, जब रशिया ने यूक्रेन को इन्वेड किया। पर यहाँ पर आप देख सकते हो दो कॉन्ट्राडिक्टरी ट्रेंड्स देखने को मिल रहे हैं। एक तो क्या है कि मिलिट्री एक्शन जो है वो रिवाइवल की तरफ बढ़ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो सर्दियाँ निकली हैं उन सर्दियों के टाइम पे रशिया ने यूक्रेन पे अटैक करना थोड़ा कम किया था, पर ये जैसे ही सर्दियाँ कम हो रही है अब धीरे धीरे रशिया ने अपनी एक्टिविटीज़ बढ़ा दी है। तो एक तो ये ट्रेंड है और दूसरा ट्रेंड ये है कि जो पीस स्टैब्लिश करने की कोशिश है रशिया और यूक्रेन के बीच में, वो एफर्ट्स लगातार बढ़ाए जा रहे हैं। तो ऐसे में एक तरफ तो इंटेंसिव फाइटिंग और दूसरी तरफ हाई वोल्टेज पीस डिप्लोमेसी, ये दोनों चीज़ें जो हैं वो चल रही है, जो कि एक दूसरे के आमने सामने है, कॉन्ट्राडिक्शन में आती है। अब सवाल ये है कि पीस डिप्लोमेसी में तो इंडिया ने तो अपनी तरफ से तो बोल दिया था this is not the era of war, पर अब कौन कर रहा है ये काम? अब है चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग। भाई चाइना ने भी अपनी तरफ से शुरुआत कर दी है कि भाई अब युद्ध को तो रोक देना चाहिए। अब देखो एक तरफ चाइना ने ऐसे स्टेटमेंट दिए हैं, दूसरी तरफ यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडेन वो कीव की विजिट पे गए पहली बार जब रशिया ने इन्वेड किया यूक्रेन को, उसके बाद में पहली बार जो बाइडेन की ये विजिट रही यूक्रेन में। और इसके अलावा बुखारेस्ट नाइन, नो कंट्रीज का ये एक ग्रुप है, मतलब बेसिकली नो का तो नहीं, अब ये कह सकते एक्सपेंडेड है, अब ये इसके बारे में थोड़ा यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से डिटेल में देख लेना। बुखारेस्ट नाइन ये एक ग्रुप है उन सेंट्रल यूरोपियन कंट्रीज का जो कि नेटो के मेंबर हैं और वो कभी भी यूएसए मतलब यूएसएसआर के मेंबर नहीं रहे हैं। मतलब ये कि ईस्टर्न यूरोप के वो कंट्रीज, ईस्टर्न यूरोप के वो कंट्रीज जो कि यूएसएसआर के इन्फ्लुएंस में या यूएसएसआर के मेंबर नहीं रहे हैं, उन कंट्रीज का ये ग्रुप है जिसको बोलते हैं बुखारेस्ट नाइन। ओके, तो अब आप देखो कि इन बुखारेस्ट नाइन की मेंबरशिप है नेटो में। ओके, तो इस तरीके से वहां पर अभी प्रेजेंस किसकी रही, जो बाइडन की, क्योंकि ये कंट्रीज भी कहीं ना कहीं कंसर्न है कि भाई जिस तरीके से यूक्रेन जो कि यूएसएसआर का पार्ट हुआ करता था उस पर रशिया ने अटैक किया है, तो ऐसे में कहीं पता पड़े कि यूक्रेन से आगे ना बढ़ जाए कहीं रशिया अटैक करता हुआ या फिर अपनी एम्बिशंस को आगे बढ़ाता हुआ, या फिर ये कह दे रशिया कि जी हमारी सिक्योरिटी अंडर थ्रेट है तो हम तो हमारी सिक्योरिटी के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। तो इस तरीके से बुखारेस्ट नाइन का जो ग्रुप है उसको भी एड्रेस किया जो बाइडन ने। ठीक है जी, अब आप देख लो कि ये मुद्दा जो है ना यूक्रेन वाला, अब ये केवल यूरोप तक कन्फाइंड नहीं रह गया है। जैसे हम बार बार डिस्कस करते हैं, आज इन्फ्लेशन की भी जब बात आती है ना, हम हमारे देश की इन्फ्लेशन की बात भी करते हैं, तो यूक्रेन रशिया वॉर की तो बात डेफिनेटली इंक्लूड होती है। इसी तरीके से यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में भी अब डिबेट चल पड़ा है कि भाई एक रेजोल्यूशन लाया जाए कि कैसे भी करके comprehensive, just and lasting peace establish हो यूक्रेन में। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब कि किसी भी तरीके से यूक्रेन पे फिर से अटैक ना हो, सिक्योरिटी वहां की इंश्योर हो सके। जस्ट का मतलब कि कहीं पर विक्टिम को आप नुकसान ना पहुंचा दो। जैसे कि अगर शांति स्थापित करने की बात आती है तो रशिया ये कहता है कि भाई जो ज़मीनें हमने अभी ऑक्यूपाई कर ली है वो ज़मीनें हम ही रखेंगे, तो ऐसे में तो यूक्रेन की सॉवरेनिटी आप कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो, तो क्या इस तरीके से पीस स्टैब्लिश करना जस्ट हो पाएगा? तो उस चीज़ को इंश्योर करना कि भाई यूक्रेन कहीं नुकसान में ना चला जाए, और लास्टिंग पीस कि पता पड़े कि आज तो आपने एग्रीमेंट साइन करा दिया, दो महीने बाद अगेन रशिया ने अटैक कर दिया। तो इस तरीके से यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में भी इस रेजोल्यूशन को लेकर के डिबेट चल रहा है। तो ये एक इंटरनेशनल मुद्दा हो गया। अब शी जिनपिंग ने तो अपनी तरफ से जो बात कही है, इसको राइटर बोल रहे हैं कि बहुत ही सही समय पे ये बात कह दी है। इसके अलावा इंडिया की बात करें तो इंडिया भी देखो अपनी तरफ से शुरू से ही एक बात कहता रहा है कि भाई ये पीस स्टैब्लिश करने का टाइम है और भी बहुत सारे चैलेंजेस हैं, युद्ध करने का ये समय नहीं है। अभी जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इंडिया के हाथ में है, ठीक है। तो यहाँ पर German chancellor Olaf Scholz, Italian prime minister Giorgia Meloni ये दिल्ली में आने वाले हैं आने वाले दिनों में। तो सवाल ये रहेगा कि यूक्रेन में कैसे शांति स्थापित की जा सके। इसके अलावा फॉरेन मिनिस्टर्स की गैदरिंग भी होने वाली है जी ट्वेंटी के फॉरेन मिनिस्टर्स की, तो उसमें भी बॉर्डर इश्यूज को लेकर के बातचीत होगी कि भाई यूक्रेन में अगर पीस स्टैब्लिश की जाए तो वहां पर कैसे बॉर्डर डिमार्केट हो या फिर रशिया को कैसे पीछे किया जाए, ठीक है। अब इसमें यूएस के सेक्रेटरी स्टेट secretary of state Antony Blinken और Russian foreign minister Sergei Lavrov, ये भी प्रेजेंट रहेंगे। तो मुद्दा रहेगा कि इंडिया क्या स्टैंड लेता है। अब यहाँ पर देखो, इंडिया की तरफ से क्वाड्रिलेटरल क्वाड जो है, चार कंट्रीज का जो एक ग्रुप है जिसमें इंडिया, यूएस तो है ही, बाकी जापान, ऑस्ट्रेलिया और हो गए, तो इन कंट्रीज के बीच जो लीडर्स हैं उनके बीच की भी मीटिंग, उनके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनके बीच की मीटिंग भी करवाई जाएगी। अब देखो इंडिया की यहाँ पर पॉइंट ये आती है कि इंडिया हमेशा से अपनी रोल को कभी भी ओवर एस्टिमेट करके नहीं चला है। इसका मतलब ये हुआ कि इंडिया ने कभी भी इंटरनेशनल मुद्दों में कहते हैं ना कि असर्शन कभी भी नहीं दिखाया कि हाँ ऐसा करना ही होगा, नहीं करोगे तो हम तो ऐसे कर देंगे। इंडिया ने हमेशा अपना रोल जो है वो एक कैलकुलेटेड मैनर में किया है। और वैसे भी अगर देखा जाए तो यूक्रेन रशिया वॉर के मुद्दे पे इंडिया ने हमेशा से पीस को ही फेवर किया है और ये अपने आप में एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है कि जी ट्वेंटी की जो प्रेसिडेंसी है उसके चलते इंटरनेशनल जो वर्ल्ड की टॉप लीडर्स हैं वो प्रेजेंट रहेंगी इंडिया में, तो क्यों ना उनके साथ में इंडिया अपने डोमेन में, अपने कहते हैं ना कि अपने स्कोप में रहते हुए बातचीत करे और एंगेजमेंट को राइज, राइज करे, जिससे कि ये जो क्राइसिस है इसको हैंडल किया जा सके। तो एक तरीके से ये इंडिया के सामने भी अपॉर्चुनिटी है। अब देखो चाइना की बात करें तो चाइना की तरफ से पूरी कोशिशें की जा रही है कि चाइना अपना जो लूज्ड ग्राउंड है, जो लॉस हो चुका है ग्राउंड यूरोप में, उसको फिर से रीगेन करे। कैसे? जर्मनी, फ्रांस और इटली की विजिट पे निकले हैं चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वेंग यी कि भाई कैसे भी करके यूक्रेन के मुद्दे को हम हैंडल करें, ठीक है। इसके अलावा यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर दिमित्री कुलेबा, उनके साथ में मीटिंग होती है चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर की। तो कुल मिलाकर के बीजिंग अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा है कि कैसे भी करके एक तो यूरोप में जो ग्राउंड खत्म हो गया है बीजिंग का उसको रीगेन करे, और दूसरा कीव के साथ में भी रिलेशनशिप बीजिंग अपनी मेंटेन रखना चाहता है। अब देखो यहाँ पर चाइना के सामने क्या प्रॉब्लम है वो देखते हैं। एक तरफ तो है कीव, दैट मीन्स यूक्रेन, और दूसरी तरफ है रशिया। अब रशिया और यूक्रेन के साथ में चाइना अपने रिलेशन मेंटेन करे तो इनके बीच में कॉम्प्रोमाइज सेटल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दोनों एक डिफरेंट पोल पे खड़े हैं। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो बीजिंग की डिप्लोमेसी यही है कि एक ऐसा रास्ता निकाल दिया जाए जहां पर इन दोनों के बीच की कॉन्ट्राडिक्शन को सेटल किया जाए, क्योंकि चाइना का इंटरेस्ट जो है वो यूरोप में तभी फुलफिल हो पाएगा जब कीव के साथ में रिलेशनशिप अच्छे हो और इस युद्ध को रोकने में चाइना एक अच्छा रोल प्ले करे, और चाइना इसी चीज़ को ध्यान में रख करके अपनी तरफ से एफर्ट्स भी डाल रहा है। इसके अलावा आज देखा जाए तो मॉस्को बहुत ज़्यादा क्लोजली क्लोज पार्टनर है, वैल्यूएबल पार्टनर है चाइना का, ठीक है। और चाइना जो है वो पीस स्टैब्लिश करना चाहता है क्योंकि यूरोप में उसकी प्रेजेंस बढ़े, ये मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। दूसरी तरफ वॉशिंगटन है, वो मतलब यूएस, वो इस चीज़ को लेकर के कंसर्न है कि चाइना का अगर रोल यहाँ पर बढ़ जाता है तो बोला हमारी रेलेवेंस कम हो जाएगी। तो एंटनी ब्लिंकन का क्या कहना है कि चाइना जो है वो इस तरीके से माहौल बना रहा है जिससे कि वो रशिया को अपने हथियार ज़्यादा से ज़्यादा बेच सके। अब यहाँ पर ये यूएस चाइना राइवलरी है ना, वो एक तीसरा ही एंगल प्ले करने लग जाएगी। इसके अलावा चाइना अपनी तरफ से पूरी कोशिशें करना चाहता है कि कैसे भी करके ये शांति से युद्ध खत्म हो जाए, क्योंकि यूरोप में शांति रहेगी, उसके साथ में यूरोप में ही और बीजिंग के इंटरवेंशन के बाद में तो ऑटोमेटिकली चाइना की अपनी जो लेवरेज है वो बढ़ती चली जाएगी वहाँ पे, जो लूज हुई है पिछले कुछ सालों में अगर देखी जाए तो यूरोप के यूरोपियन इश्यूज में। इसके अलावा चाइना पीस मेकर के तौर पे कंटिन्यू करना चाहता है। अच्छा, इसके एक पॉइंट और है कि चाइना और इंडिया दोनों इस पर्टिकुलर पॉइंट पे एकदम क्लियर है। चाइना ने भी कभी रशियन इन्वेजन को सपोर्ट नहीं किया है और ना ओपनली, ठीक है, और ना ही क्रिटिसाइज किया है। सेम इंडिया का स्टैंड रहा है। देखो, चाइना के नो डाउट मिलिट्री वेपन्स देखने को मिले हैं, ठीक है, कि रशिया रशिया का सपोर्ट देने में चाइना ने कोई कमी नहीं छोड़ी है, ठीक है। जैसे हम बात करते हैं कि भाई फ्रेंडशिप बियॉन्ड लिमिट्स, इस तरीके की एग्रीमेंट्स बातें हुई थी चाइना और रशिया के बीच में, और इंडिया ने भी कभी रशिया के इस इन्वेजन को कंडेम नहीं किया कि हाँ जी इंडिया रशिया ने बहुत गलत किया है, पर कभी एंडोर्स भी नहीं किया कि बहुत बढ़िया काम किया है ये रशिया ने, ठीक है। इवन एससीओ की जो मीटिंग हुई थी उसमें भी शी जिनपिंग और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी इनके द्वारा डिस्कम्फर्ट एक्सप्रेस की गई थी कि ये जो लड़ाई है ये बिल्कुल गलत समय पे चल रही है, ये समय बिल्कुल भी ठीक नहीं है लड़ाई का। साथ में चाइना ने अपनी तरफ से दोनों लीडर्स ने ये भी कहा था कि न्यूक्लियर वेपन को यूज़ करने की बात अगर होती है तो बोले ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो कुल मिलाकर के चाइना और इंडिया के बीच में एक ये एक कह सकते हैं ना कि कॉमननेस देखने को मिल रही है इस पर्टिकुलर इशू पे। इसके अलावा चाइना ने यह भी कहा है कि भाई हम principle of sovereignty, territorial integrity और यूएन चार्टर को फॉलो करने में विश्वास रखते हैं और यही चीज़ रशिया और यूक्रेन को भी समझनी होगी। इसके अलावा देखा जाए तो सवाल यह है कि भाई शांति अगर स्थापित होगी तो कैसे होगी। अगर हम कीव की बात करें, यूक्रेन की तरफ से शांति की बात करें, तो भाई शांत सीधी बात है, यूक्रेन तो चाहेगा कि हमारी सॉवरेनिटी, हमारी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को मेंटेन रखा जाए। इसका मतलब जो एरिया रशिया ने ईस्टर्न यूक्रेन में ऑक्यूपाई कर रखा है, क्रीमिया को ऑक्यूपाई कर रखा है, बोले उसको आप फ्री करवाओ, यूक्रेन तो चाहता है ये। दूसरी तरफ मॉस्को के लिए क्या है पीस का मतलब, मॉस्को चाहता है कि यूक्रेन को लिमिटेड सॉवरेनिटी मिले। लिमिटेड सॉवरेनिटी का मतलब कि कुछ ऐसे मुद्दे जिनमें यूक्रेन यूरोपियन कंट्रीज या फिर यूएस के साथ एंगेज करे तो उसमें रशिया का से हो, रशिया से पूछे, ठीक है, और बाकी इश्यूज में यूक्रेन अपने हिसाब से कर ले। क्योंकि रशिया का ये कहना है कि यूक्रेन में अगर नेटो जैसी कंडीशन स्टैब्लिश होती है, नेटो का मेंबर बनता है यूक्रेन, तो बोला हमारी बिल्कुल कगार तक पहुंच गया, तो बोला इस तरीके से हमारे लिए खतरा है नेटो। तो इस तरीके से यूक्रेन को क्या चाहता है कि वो रशिया अपने कंट्रोल में रखे। तो इस तरीके से क्या एक कॉम्प्रोमाइज निकलने का सही सीधा साधा रास्ता निकलता है? तो आंसर है नो। अब सवाल ये आता है कि क्या किया जाए, तो राइटर बोल रहे हैं कि एक तो सीज फायर साइन कर लो, ठीक है, जिससे कम से कम एक बार लड़ाई तो खत्म हो। अब लड़ाई खत्म हो तो फिर उसके बाद में पॉलिटिकल सॉल्यूशंस पे भी जा सकते हो, बैठ के बातचीत भी करनी शुरू हो सकती है, ठीक है। पर सवाल यह है कि सीज फायर साइन करने के बाद में क्या गारंटी है कि रशिया अगेन अटैक नहीं करेगा यूक्रेन पे, तो ये भी एक इंश्योर, अश्योरेंस देना मुश्किल है। फिर सवाल आता है कि रशिया के फेवर के अकॉर्डिंग अगर यूक्रेन के साथ में कॉम्प्रोमाइज़ सेटल किया जाता है कि हाँ भाई पीस स्टैब्लिश कर लो और रशिया ने जो चीज़ें जो, अ, एरिया ऑक्यूपाई कर रखा वो रशिया को ही दे दो, तो क्या इंडिया इस चीज़ के लिए तैयार है कि बीजिंग ने जिस तरीके से अपनी टेरिटोरियल डिमांड रख रखी है कि हाँ लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश जो है वो पा-, चाइना का हिस्सा है और चाइना इस, इंडिया इस चीज़ को एग्री करते हैं चाइना बिल्कुल अटैक ही नहीं करेगा इंडिया पे, तो क्या इंडिया रेडी है इस चीज़ के लिए? नहीं ना। तो इसी तरीके से एक जस्ट पीस का जो सेगमेंट है वो तभी आ पाएगा जब यूक्रेन को उसकी खोई हुई ज़मीन वापस से मिले, नहीं तो आप एक विक्टिम को ही पनिश कर दोगे, जबकि एक्चुअल में पनिशमेंट मिलनी चाहिए एक अक्यूज को, एक कल्प्रिट को मिलनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर बात आती है शी जिनपिंग की, तो भाई इनको, इनके द्वारा यूक्रेन के साथ में कोशिशें करना कि भाई शांति स्थापित हो, सेम चीज़ पीएम मोदी के द्वारा भी की जा रही है, ऑब्स्टेकल्स बहुत हैं, बट पीस प्रमोट करने के लिए अगर दोनों मिलके साथ में काम करेंगे तो एक अच्छा आउटकम मिल सकता है। इससे एक यूरेशियन जियोपॉलिटिकल रिलेशनशिप जो है वो अच्छी हो पाएगी। तो ये एक अपने आप में एंगल शो किया है राइटर ने। लेटेस्ट डेवलपमेंट, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है हुज प्रिविलेज। देखो अभी क्या चल रहा है मुद्दा, राज्यसभा में ऑपोजिशन एमपीज, जैसे कि आप देख सकते हो कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के जो एमपीज हैं उन्होंने स्लोगन दे दिए, हाउस की फंक्शनिंग को डिसरप्ट कर दिया। तो इसके चलते क्या हुआ कि, अ, राज्यसभा के chairman, vice president of India, ठीक है, जगदीप धनखड़ जी ने अपनी तरफ से एक इंक्वायरी कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की, प्रिविलेज कमेटी को, को ये कहा कि भाई इंक्वायरी करो कि इन लोगों के खिलाफ में क्या एक्शन लिया जा सकता है, क्योंकि इन लोगों ने हाउस की फंक्शनिंग को प्रॉपर नहीं चलने दिया। अब ये है मुद्दा। अब इस मुद्दे पर एडिटर यहाँ पर अपना ओपिनियन देना चाह रहे हैं कि देखो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में Parliamentary Privileges दी हुई है आर्टिकल 105 एंड आर्टिकल 122 के अंडर। तो इसका मतलब ये हो गया कि एक इंडिविजुअल जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के तौर पे इलेक्ट होकर के चला गया तो उसको पूरा अधिकार है कि वो अपनी तरफ से फ्रीडम ऑफ स्पीच का यूज़ कर सके और अपने जो, अ, मतलब इलेक्टर्स हैं, जो भी जिन भी लोगों के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे वो वहाँ पे गए हैं इलेक्ट होकर के, तो वो अपनी उनकी, उनकी तरफ से अपनी बात को रखे।
ठीक है, इस केस में ना तो एग्जीक्यूटिव ना ही जुडिशरी के हाथ में कोई पावर है कि वो इस तरीके की प्रिविलेजेस को अंडरमाइन करे, सप्रेस करे। ठीक है जी, अब इस तरीके से ये अधिकार दिए हुए, ये क्यों दिए हुए हैं? क्योंकि हम पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी की बात करते हैं। ठीक है, अब पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी का मतलब हो गया कि जब फाइनल डिसीजन किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो तो वहां पर पार्लियामेंट में डिस्कशन एकदम प्रॉपर होनी चाहिए। ऐसा नहीं हो कि बाहरी कोई भी ताकत, अब सीधी बात है कि एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और लेजिस्लेचर, ये तीन पार्ट्स होते हैं डेमोक्रेसी के। अब लेजिस्लेचर मतलब पार्लियामेंट है यहाँ पे, तो यहाँ पर ना तो एग्जीक्यूटिव अपनी ताकत लगाएंगे ना जुडिशरी। यहाँ पर पार्लियामेंट के मेंबर्स अपनी सोच समझ के साथ में अपनी बात को इजीली राइज कर सकते हैं। और freedom of speech and expression के अंडर ही अगर वो स्लोगन शाउट करते हैं या हाउस की फंक्शनिंग को, अ, डिसरप्ट करते हैं एक लिमिट तक, तब तो कोई इशू होना नहीं चाहिए। अच्छा, एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इस तरीके से अगर स्लोगन शाउट करना, डिसरप्ट करना हाउस को, उसके बेसिस पे अगर हाउस के जो चेयरपर्सन है या जो, जो चेयर है, चाहे वो लोकसभा में स्पीकर हो चाहे राज्यसभा में, अ, चेयरपर्सन हो, तो वो अपने हिसाब से एक एक्शन ले सकते हैं, जो कि ले लिया भी है इन्होंने। तो राइटर यहाँ पर ये बोलना चाह रहे हैं, एडिटर मेनली, कि मुद्दे जो थे एक बार उनकी सेंसिटिविटी को समझो जिनको लेकर के ऑपोजिशन पार्टीज के इन एमपीज ने अपनी तरफ से स्लोगन किए थे। एक तो मुद्दा था कि ये एक तो क्या कॉमन वही मुद्दा है, हिडनबर्ग रिपोर्ट जो राइज हुई जिसके बेसिस पे ये बताया गया कि भाई अडानी ग्रुप में बहुत सारे घपले हुए हैं और अपनी खुद की शेयर की प्राइस को बढ़ाने के लिए अडानी ग्रुप ने कुछ गड़बड़े की थी। दूसरा ये था क्वेश्चन कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और अडानी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के बीच में क्या लेन देन है, क्या इनका लिंक है, बोला इन मुद्दों पर डिस्कशन होना चाहिए। तो इस बात को लेकर के जब एंटरटेन नहीं किया गया था चेयरपर्सन ऑफ राज्यसभा के द्वारा, तो इस केस में वहां पर ऑपोजिशन लीडर्स आ गए अपने मतलब पूरे स्लोगन करने में और हाउस की फंक्शनिंग को डिस्टर्ब करने में। तो इस चीज़ को लेकर के वहां पर फिर उनके खिलाफ में एक्शन ले लिया गया। तो उस तरीके से यहाँ पर एडिटर हैं वो ये बोलना चाह रहे हैं कि भाई यहाँ पर फ्रीडम ऑफ स्पीच को आप क्यों कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो, जब सवाल उठाए जा रहे हैं तो उन सवालों पे प्रॉपर डिबेट होना चाहिए, राइट। दूसरी बात यहाँ पर यह कही जा रही है कि करंट जो वाइस प्रेसिडेंट है उनके द्वारा दो स्टेटमेंट दिए गए और दोनों स्टेटमेंट कॉन्ट्राडिक्शन में रह, रहते हैं। कैसे? अभी रिसेंट एक डिबेट चल पड़ा था कि national judicial appointment commission NJAC act जो आया था उसको सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया कि बोले ये basic structure of Indian constitution के अगेंस्ट में जाता है, इसलिए एनजेएसी की बजाय कॉलेजियम सिस्टम कंटिन्यू रखना ही सही है अगर हम जजेस की अपॉइंटमेंट की बात करें हायर जुडिशरी में। अब सवाल ये आता है कि यहां पर वाइस प्रेसिडेंट के द्वारा ये कहा जाता है कि यहां पर एक तरीके से लोगों के द्वारा इलेक्टेड जो एमपीज हैं अगर उनका पार्टिसिपेशन होना हो जजेस की अपॉइंटमेंट को लेकर के, तो इसमें डेमोक्रेसी में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। आप समझिए बात को कि पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी को ध्यान में रखते हुए ये कहा जाता है कि जो एमपीज हैं, अब एक प्राइम मिनिस्टर है वो भी तो एमपी है ना बेसिकली, तो बोला है जो एमपीज हैं उनका पार्टिसिपेशन होना चाहिए हायर जुडिशरी में जजेस की अपॉइंटमेंट के टाइम पे, जिसको हमने एनजेएससी के अंडर में पढ़ा। अब सवाल ये आता है कि एक तरफ तो पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी की आप बात करते हो और दूसरी तरफ वहीं पर जो लोगों के रिप्रेजेंटेटिव हैं वो हाउस में अपनी तरफ से लोगों की आवाज़ बनकर के बात उठाते हैं, उसी आवाज़ को सप्रेस करने के लिए आप पार्लियामेंट्री प्रिविलेज कमेटी को एक तरीके से रिकमेंड करते हो कि भाई इनके खिलाफ में लीगल एक्शन ले लिया जाए, ठीक है। तो ये तो कॉन्ट्राडिक्शन हो गया ना। जब जुडिशियल अपॉइंटमेंट की बात आई तब तो आपने ये कह दिया, ठीक है, कि जी आराम से आ, क्या बोलते हैं, आ, जो लेजिस्लेचर उसका रोल होना चाहिए क्योंकि पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी के बेसिस पे हम काम करते हैं हमारी डेमोक्रेसी में, और वहीं पर आप हाउस में जब अपोजिशन पार्टीज के जो लीडर्स हैं उनके द्वारा कोई सेंसिटिव मुद्दों को उठाया जाता है तब आप उन्हीं की आवाज़ को सप्रेस कर रहे हो, तो ये तो कॉन्ट्राडिक्शन वाली बात हो गई। तो बोले इसको ठीक करना ज़रूरी है। तो ये एक पॉइंट यहाँ पे हाईलाइट किया गया। आगे चलते हैं। वैसे तो आपको भी पता होना चाहिए कि वाइस प्रेसिडेंट जो है वो एग्जीक्यूटिव्स के भी पार्ट होता है, राइट। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है मिसिंग इन पार्लियामेंट। आर्टिकल को लिखा है पीडीटी आचार्य जी ने। देखो आर्टिकल 83 क्लॉज 2 के अंडर में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि लोकसभा की फंक्शनिंग जब भी शुरू होती है वो फर्स्ट मीटिंग के टाइम पे हो जाती है शुरू। इलेक्शन हुए, इलेक्शन के बाद में फर्स्ट मीटिंग जब भी होगी तब मीटिंग शुरू, और एंड कब हो जाती है? जब फर्स्ट मीटिंग से एग्जैक्ट पाँच साल कंप्लीट हो जाते हैं। इसका मतलब लोकसभा जो करंट चल रही है उसका फर्स्ट मीटिंग हुई थी सत्रह जून 2019 को और ये कंप्लीट हो जाएगी सोलह जून सोलह जून 2024 को। इसका मतलब ये है कि 2024 में कंप्लीट हो जाएगा। अब सवाल ये है कि ये जो अट्ठारहवीं लोकसभा चल रही है, इस लोकसभा में अभी तक भी जो डेप्यूटी स्पीकर होते हैं ना, स्पीकर हो गए जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होते हैं लोकसभा के, और डेप्यूटी स्पीकर होते हैं जो उनके बाद में उनकी एब्सेंस में काम करते हैं, तो उनकी अपॉइंटमेंट, उनका इलेक्शन अभी तक भी नहीं हुआ है। तो आर्टिकल 93 क्या कहता है कि लोकसभा में स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर जो उनका टाइमली इलेक्शन होगा। सबसे पहले तो आपको पता है ओथ टेकिंग सेरेमनी होती है जैसे ही फर्स्ट मीटिंग होती है लोकसभा की, और वो ओथ टेकिंग सेरेमनी का काम कौन करवाते हैं? वहाँ पर जो प्रोटेम स्पीकर होते हैं। प्रोटेम स्पीकर कौन होते हैं? जो प्रीवियस लोकसभा है उसके सीनियर मोस्ट जो मेंबर थे हुआ करते हैं उनके उनके द्वारा वो ओथ टेकिंग सेरेमनी करवाई जाती है। जैसे अठारहवीं लोकसभा है ना, तो अठारहवीं लोकसभा के मेंबर्स को शपथ किसने दिलाई? सत्रहवीं लोकसभा के सीनियर मोस्ट मेंबर जो थे उनके द्वारा, उनको प्रोटेम स्पीकर बोलते हैं। और ओथ टेकिंग काम ओथ टेकिंग सेरेमनी कंप्लीट हुई सभी एमपीज की लोकसभा में, उसके बाद में प्रोटेम स्पीकर का जो ऑफिस है वो तो देखो अपने आप ही खत्म हो जाता है। फिर बात आती है स्पीकर को कौन अपॉइंट करे, तो स्पीकर का प्रॉपर इलेक्शन होता है। अब बेसिकली इलेक्शन कौन करवाएगा, यहाँ पर मुद्दा ये रहता है कि जो प्रेसिडेंट होता है ना, ठीक है, वो स्पीकर के अपॉइंट स्पीकर की पोस्ट के लिए इलेक्शन के लिए डेट फिक्स कर देते हैं। अब प्रेसिडेंट किसके बेसिस पे काम करते हैं आपको पता है, प्रेसिडेंट वैसे तो काम करेंगे इसमें, यहाँ पे मेजोरिटी किसके पास है लोकसभा में, जो सरकार बनाने वाली पार्टी है वो, मतलब जो आने वाले एग्जीक्यूटिव्स है उन्हीं के पास मेजोरिटी है, तो प्रेसिडेंट फिर उनके हिसाब से इलेक्शन की डेट फिक्स कर देते हैं। और इलेक्शन के बाद में स्पीकर की पोस्ट पे कौन आता है, हमेशा रूलिंग पार्टी का मेंबर ही आता है, जहां तक पूरी कोशिश रहती है। अगर कोalition है तो कोalition पार्टीज में से कोई एक बंदा जो है, एक एमपी जो है वो लोकसभा स्पीकर के तौर पर इलेक्ट हो जाता है। फिर बात आती है डेप्यूटी स्पीकर की, तो डेप्यूटी स्पीकर की जो इलेक्शन है वो करवाते हैं लोकसभा के स्पीकर, एक डेट फिक्स कर दी जाती है और उसके बाद में लोकसभा स्पीकर जो डेप्यूटी स्पीकर की इलेक्शन करवाते हैं। और जो कन्वेंशन है वो ये चल रहा है कि डेप्यूटी स्पीकर की पोस्ट पे ऑपोजिशन पार्टीज में से कोई एक मेंबर उठ करके इलेक्ट होता है। तो यहाँ पर सवाल ये आता है कि क्या इस लोकसभा के टाइम पे डेप्यूटी स्पीकर का इलेक्शन करवाया गया, तो आंसर है नो। जबकि पार्लियामेंट्री सिस्टम में हम काम करते हैं, पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी की हम बात करते हैं, कोई ज़रूरी थोड़े ना है कि स्पीकर हमेशा प्रेजेंट हो, कई बार स्पीकर की एब्सेंस में भी तो हमें काम करवाने पड़ते हैं, तो उस टाइम पर डेप्यूटी स्पीकर की प्रेजेंस ज़रूरी होती है, जो कि अभी तक भी नहीं हो पाई है। जबकि अगर हम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की हिस्ट्री देखें या हमारे पार्लियामेंट्री सिस्टम की हिस्ट्री देखें तो India act, government of India act of 1919, उसके अंडर में फर्स्ट टाइम हमारे यहाँ पर स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर का जो पॉइंट है वो हाईलाइट होता है। उस टाइम पर जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली थी, जो आज के टाइम पे हम जिसको पार्लियामेंट बोलते हैं, लोकसभा बोलते हैं जिसको, उसमें प्रेसिडेंट हुआ करते थे जिनको आज हम क्या बोलते हैं, स्पीकर, और डेप्यूटी डेप्यूटी प्रेसिडेंट हुआ करते थे जिनको आज हम बोलते हैं डेप्यूटी डेप्यूटी स्पीकर। तो ये पोस्ट वहां पर आप कह सकते हो इंडक्ट की गई थी government of India act of 1919 के अंडर। फिर जब हम इंडिपेंडेंट हुए तो इंडिपेंडेंस के बाद में जैसे ही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली अपना काम कर रही थी, इंडिपेंडेंस तो 1947 में हमें मिली थी और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आपको पता है 1946 से काम करना स्टार्ट कर दिया था। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एक तरफ और दूसरी तरफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जो राजेंद्र प्रसाद जी जो थे उनकी प्रेसिडेंसी के अंडर में काम चल रहा था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, और वही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एक लेजिस्लेचर में कन्वर्ट हो जाती थी जब उसके स्पीकर के तौर पे जीवी मावलंकर बैठते थे और डेप्यूटी स्पीकर के तौर पे ए अनंत सयानम जो थे उनको इलेक्ट किया गया था। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो एक ही बॉडी, एक ही बॉडी जिसको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के तौर पे हम पढ़ते हैं, वही बॉडी एक तरीके से काम कर रही थी किसके तौर पे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए, और वही लेजिस्लेचर के तौर पे भी काम कर रही थी। तो लेजिस्लेचर के तौर पे जब काम कर रही थी ना कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, तो उसके स्पीकर कौन हुआ करते थे, जीवी मावलंकर, और डेप्यूटी स्पीकर को भी साथ साथ में इलेक्ट किया गया था और वो थे एम अनंत अनंथा सैनम अयंगर, ठीक है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो बोला डेप्यूटी स्पीकर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के टाइम से लेकर अभी तक है हमारे पास में। सितंबर 3 1948 को इनका यहाँ पर इलेक्शन हो चुका था। तो बोला अब हम क्यों नहीं इलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो आर्टिकल 93 के अंडर में ये तो मैंडेट है ही कि भाई डेप्यूटी स्पीकर तो होना ही चाहिए, और होना भी कहाँ से चाहिए, ऑपोजिशन पार्टी से होना चाहिए। ये ये भी चीज़ अभी कंसेंसस है या फिर एक ट्रेंड चल रहा है हमारे यहाँ पे। साथ में का जो रूल है, रूल बुक है, उसमें रूल एंड प्रोसीजर्स के अंडर में रूल नंबर 8 ये कहता है कि लोकसभा स्पीकर की ये ड्यूटी है कि वो एक फिक्स डेट रख देंगे कि किस टाइम पर डेप्यूटी स्पीकर का इलेक्शन होगा, पर अभी तक ये इनिशिएटिव नहीं लिया गया है। पर आपको ये देखने वाली बात है कि वैसे अगर हम देखें तो स्पीकर जो है वो एक तरीके से न्यूट्रल पोजीशन के लिए काम करते हैं। भाई स्पीकर की पोस्ट पे अगर कोई एमपी इलेक्ट होकर के बैठता है, इसका मतलब ये हो गया कि वहाँ पर जब कभी भी कोई वर्डिक्ट देना होगा, जब कभी भी कोई मुद्दे पर फाइनल डिसीजन देना होगा, तो वो इंडिपेंडेंट मैनर में अपना स्टेटमेंट दे, अपना वर्डिक्ट दे। पर आपको पता ही है कि हमारे यहाँ पर ब्रिटिश पॉलिसी को फॉलो नहीं किया जाता। ब्रिटेन में तो क्या होता है कि जो भी बंदा वहाँ के लोअर हाउस में, ठीक है, हाउस ऑफ कॉमन्स में एक स्पीकर के तौर पे अपॉइंट हो जाता है, तो उसको सबसे पहले अपनी पॉलिटिकल पार्टी से रिजाइन करना पड़ता है। वो रेजिग्नेशन का जो सिस्टम है वो हमारे यहाँ पर नहीं है। हमारे यहाँ पर लोकसभा स्पीकर जो है वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएशन कंटिन्यू रखते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली स्पीकर जो है वो वही काम करते हैं जो एग्जीक्यूटिव चाहते हैं। एग्जीक्यूटिव मतलब प्रेसिडेंट, जिनको एड एंड एडवाइस दी जाती है किसके द्वारा, प्राइम मिनिस्टर लेड कैबिनेट के द्वारा। अब प्राइम मिनिस्टर जब तक नहीं चाहेंगे तब तक स्पीकर क्या इलेक्शन कंडक्ट कराएंगे। तो इस तरीके से सवाल ये आ रहा है कि अभी तक तो डेट फिक्स हुई नहीं है, जबकि लोकसभा का मैंडेट या लोकसभा की रूल बुक या फिर आर्टिकल 93 दोनों इस चीज़ के लिए कहते हैं कि भाई डेप्यूटी स्पीकर की अपॉइंटमेंट इलेक्शन होना चाहिए, पर अभी तक उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया जा रहा है, ठीक है। डेप्यूटी स्पीकर की पावर्स स्पीकर के इक्वलेंट होती है। स्पीकर जब एब्सेंट होते हैं, ठीक है, या पोस्ट वैकेंट होती है, तो उस केस में डेप्यूटी स्पीकर स्पीकर की पोस्ट पर बैठ के काम करते हैं और उनके द्वारा दिया हुआ वर्डिक्ट, उनके द्वारा दी हुई जो स्टेटमेंट्स हैं उनको स्पीकर भी ओवर रूल नहीं कर सकते, क्योंकि दोनों की पावर सेम है। आर्टिकल 19 क्लॉज 1 जो है वो साफ साफ ये कहता है कि स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर की पावर्स सेम होती है अगर उन दोनों में से जो भी सीट पे बैठा है तो, समझ गए। इवन टेंथ शेड्यूल पे जो डिस्क्वालिफिकेशन का जो मुद्दा है वो भी अगर आता है ना एंटी डिफेक्शन लॉ के अंडर में, अगर वो भी मुद्दा आता है तो उसको भी डेप्यूटी स्पीकर उसी फोर्स के साथ इंप्लीमेंट कर सकते हैं जिस फोर्स के साथ स्पीकर करते हैं। तो बोले इतनी इंपॉर्टेंट पोस्ट को वेकेंट रखना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आर्टिकल 93 बिल्कुल ये कहता है कि मैंडेटरीली यहाँ पर डेप्यूटी स्पीकर की पोस्ट को फुलफिल करना चाहिए। तो ये था मुद्दा डेप्यूटी स्पीकर से रिलेटेड। थोड़ा बहुत पार्लियामेंट से संबंधित आप रिविजन कर लेना आप अपनी बुक से। आगे चलते हैं।
Next article, policing the police. देखो अभी क्या हुआ है कि एक एफ I R lodge होती है, उस एफ I R में तीन बंदों के नाम आए हैं कि भाई उन तीन बंदों ने मिलकर के दो बंदों को मार दिया जो राजस्थान से बिलोंग करते थे। और ये कहा गया है कि वो बेसिकली वो जो तीन बंदे हैं वो इन्फॉर्मर का काम कर रहे हैं हरियाणा पुलिस के लिए। ये इन्वेस्टिगेशन Indian Express न्यूज़पेपर के द्वारा कराई गई है। अब आप देखो कि ये जो तीन इन्फॉर्मर्स थे जिनके द्वारा दो बंदों का ये मर्डर किया गया, तो ये बताया गया है कि हरियाणा गोवंश रक्षक एंड गो संवर्धन एक्ट ऑफ 2015 के अंडर में ये काम कर रहे थे पुलिस को असिस्ट करने के लिए, ठीक है। तो ऐसे में यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रही है कि एक तरफ तो राजस्थान के दो लोगों की डेथ हो गई, ठीक है, तो ये राजस्थान का केस बन गया, और दूसरी तरफ हरियाणा के पुलिस के इन्फॉर्मर्स हैं उनके द्वारा ये इंसिडेंट किया गया। एलिगेशन है ये, अभी आरोप ही लगाए जा रहे हैं, ठीक है ना, अभी हम ये नहीं कह सकते कि कंप्लीट कन्विक्शन हो गया है, राइट, अभी ये केस स्टार्ट हुआ है। तो इस तरीके से राजस्थान पुलिस और हरियाणा पुलिस आमने सामने खड़ी है, ओके। हरियाणा गवर्नमेंट ने इस तरीके से दो, 2021 में अलाउ कर दिया था कि भाई जो काउ विजिलेंट्स हैं, ठीक है, गायों की रक्षा करने वाले लोग हैं, उनको डायरेक्टली अलाउ कर दिया था कि भाई आप जो है वो पुलिस का सपोर्ट करोगे जब कभी भी गौवंश की रक्षा करने की बात आएगी। तो यही चीज़ को ध्यान में रखते हुए इन इन्फॉर्मर्स ने एक एलिगेशन ये लगाया जा रहा है इन इन्फॉर्मर्स पे कि इन्होंने अपने हाथ में पावर ले ली और पुलिस खुद को समझ करके और एक्शन ले लिया उन पे सीधा और दो लोगों का मर्डर कर दिया। तो ये तो कानून को हाथ में लेने वाली बात हो गई ना। नो डाउट यहां पर हम राजस्थान पुलिस की बात करें या हरियाणा पुलिस की बात करें, दोनों की अकाउंटेबिलिटी सेम है कि भाई दोनों को रूल ऑफ लॉ को फॉलो करना है। पर यहां पर रूल ऑफ लॉ के अंदर भी एक और लॉ निकाल दिया हरियाणा पुलिस ने, तो बोले ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम वाली बात होती है। देखो हमें ये पता है कि कोई भी पुलिस जो है, पुलिस की मशीनरी है, वो इन्फॉर्मर्स के बिना काम नहीं करती, क्योंकि पुलिस को भी अपनी इंटेलिजेंस के लिए अपने नेटवर्क बना करके वो कहते हैं ना जासूस छोड़ने पड़ते हैं, पर वो जासूस को भी चेक एंड बैलेंस तो करना पड़ेगा ना। कहीं पता पड़े कि पुलिस के लिए जासूसी का काम करते करते वो खुद को ही पुलिस बना बैठते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से पुलिस को भी वहां पर अकाउंटेबल बनाना होगा, उन जासूसों को भी, और खुद की अकाउंटेबिलिटी भी इंश्योर करनी होगी, ठीक है। आज जो एक दूसरी कम्युनिटी के खिलाफ में बातें बोलना, उसके लिए भी इस तरीके की एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, जहां पर लोग एक दूसरे के खून के प्यासे बैठे हैं। दूसरी तरफ इंटरकास्ट या इंटरफेथ मैरिज अगर होती है, इंटर रिलीजियस मैरिज, तो उसको लेकर के भी बहुत सारे फैमिली मेंबर्स और ये एकदम एग्रेसिव हो जाते हैं, वो कहते हैं कि ये तो हमारी सोसाइटी के बिल्कुल खिलाफ कर दिया, तो फिर वहाँ पर जो रूल ऑफ लॉ का जो सिस्टम है वो तो बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ हो गया। तो कुल मिलाकर के आइडियोलॉजी से ड्रिवन काम नहीं होना चाहिए, अगर कॉन्स्टिट्यूशन के लिए एक अपनी फेथ शो की है पुलिस की अगर हम बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन एंड के हिसाब से ही करना होगा, रूल ऑफ लॉ को ही फॉलो करना होगा। यहाँ पर आप आइडियोलॉजी के बेसिस पे नहीं चल सकते कि हाँ जी हमारी ये आइडियोलॉजी है तो हम ये काम करेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली आपकी अपॉइंटमेंट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के बेसिस पे हुई है, ठीक है। अल्टीमेटली आपको डिफेंड करने हैं लोगों के फंडामेंटल राइट्स। आप अपने हाथों में कानून लेकर के और सीधा काम नहीं कर सकते। पुलिस भी अरेस्ट ही कर सकती है, इन्वेस्टिगेट ही कर सकती है, खुद एक्शन नहीं ले सकती। जो आप कह सकते हो कि पनिशमेंट है वो तो जुडिशरी डिसाइड करेगी, पुलिस भी डिसाइड नहीं कर सकती। तो पुलिस को सपोर्ट करने वाले जो इन्फॉर्मर्स है वो कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि जी आ, हाँ, इस चीज़ के लिए ये पनिशमेंट है, इसको दे दो पनिशमेंट। तो वो तो कानून को हाथ में लेना हो गया ना। तो इस तरीके से राजस्थान और हरियाणा पुलिस को साथ में मिलकर काम करना चाहिए। देखो वैसे ही ये प्रॉब्लम आती रहती है, जो इंटर स्टेट इश्यूज है ना, एक स्टेट में हुआ दूसरे स्टेट से रेलेवेंस है, तो यहाँ पर पुलिस जब तक कोलैबोरेट प्रॉपर नहीं करती तब तक क्राइम को कंट्रोल करना मुश्किल होता है। और एक क्राइम क्राइम ही होता है अगर उसको किया जाता है तो, सीधी बात यह है, ठीक है। और गवर्नेंस का मुद्दा भी यही है हमारे देश में कि रूल ऑफ लॉ को बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज ना होने दिया जाए, ठीक है। रूल ऑफ लॉ मतलब कानून, विधि का विधान, कानून से ऊपर कोई नहीं है, चाहे फिर वो एक इंडिविजुअल किसी भी पोस्ट पे क्यों ना बैठा हो। हाँ, कुछ एक्सेप्शंस मिलते हैं जैसे प्रेसिडेंट, गवर्नर, इनको कुछ केसेस में, वो एक अलग बात है, ठीक है। तो डिस्कशन यहीं खत्म है। Thank you very much.